Assalamu alaikum. Hopefully you all are doing well. This is Muhammad Abdullah Khalid and in this video we will be discussing about some current affairs regarding MDCAT 22. जैसा कि आप लोगों ने कल नेशनल असेंबली की वीडियो देखी जिसमें ये अनाउंस किया गया कि pmc को डिसॉल्व कर दिया गया है और pmdc को दोबारा से एक्टिवेट कर दिया गया है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से pmc हो या pmdc हो, इनके स्कोप ऑफ वर्क को डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कि जब pmdc रेगुलेटरी अथॉरिटी था तो किन Admitting Universities के थ्रू एडमिशन टेस्ट कंडक्ट कराए जाते थे और उनके टेस्ट फॉर्मेट्स क्या होते थे। और साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कि सिचुएशन अभी mdcat के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ी अनसर्टन है। इस अनसर्टन सिचुएशन में मैक्सिमम पॉसिबिलिटीज़ जो हो सकती हैं वो, और इन पॉसिबिलिटीज़ में स्टूडेंट्स को किस तरह से अपनी तैयारी को जारी रखना चाहिए, ये बातें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। Starting from the very first point which was scope of work. तो ये बात मैं यहाँ पे बताता चलूँ कि ये दो मुख्तलिफ अदारों के नाम हैं लेकिन काम इनका एक है। इनका काम ये है कि पाकिस्तान भर में हर वो शख्स, हर वो इंस्टीट्यूट, हर वो ऑर्गेनाइजेशन रेगुलेट करना जो मेडिकल फील्ड से रेलेवेंट है। और इनका एक छोटा सा काम ये भी है कि जितनी भी पाकिस्तान की मेडिकल एंड डेंटल यूनिवर्सिटीज़ है या कॉलेजेस हैं, उनके एडमिशन टेस्ट को रेगुलेट करना। तो काम उनका एक ही है, लेकिन the way of doing things इनका मुख्तलिफ है, काम करने का तरीका मुख्तलिफ है, क्योंकि डेफिनेटली काम करने वाले लोग मुख्तलिफ होते हैं तो काम करने का तरीका भी चेंज हो जाता है। तो mdcat के पॉइंट ऑफ व्यू से जो चेंजेस हो सकती हैं या जो थी pmdc और pmc के दरमियान, वो डिस्कस करें तो सबसे पहली बात तो ये है कि एक टेस्ट कंडक्शन मीडियम चेंज होता है pmc और pmdc का। pmdc जो है वो ऑन पेपर टेस्ट लिया करता था, pmc ने online टेस्ट लेना स्टार्ट किया। दूसरी बात की जाए तो रिजल्ट वैलिडेशन पीरियड की बात की जा सकती है। जो pmc mdcat conduct कराता था एज पर pmc, उसकी वैलिडेशन जो है वो दो साल के लिए थी, लेकिन pmdc जो mdcat conduct कराता है वो मेंशन करता है कि ये एक साल के लिए ही वैलिड रहेगा। The next one is negative marking और पासिंग मार्क्स। pmc की बात करें तो pmc का जो mdcat है उन्होंने क्राइटेरिया रखा है 65% मिनिमम पासिंग मार्क्स उन्होंने रखे हैं, जबकि pmdc की बात की जाए तो वो 60% पासिंग मार्क्स जो है वो सेट करता है। negative marking की बात की जाए तो pmc के mdcat में negative marking नहीं होती और 2019 के pmdc के टेस्ट में भी negative marking नहीं हुई थी। 2019 से पहले जितने भी टेस्ट होते थे उनमें negative marking होती थी। इसके साथ साथ pmc जो है वो National level पे एक ही mdcat conduct कराता था जो कि पूरा महीना चलते थे, लेकिन pmdc provincial level पे mdcat conduct कराता है और एक ही दिन पूरे सूबे के बच्चे वो टेस्ट देने के लिए सेंटर्स में जाते हैं। और इसके साथ साथ इनके जो टेस्ट होते हैं, pmc का पैटर्न और है, pmdc का जो टेस्ट पैटर्न है और सिलेबस जो है वो मुख्तलिफ होता है। यहाँ पे बात अगर प्रोविंशियल लेवल Admitting Universities की की जाए कि जब pmdc रेगुलेटरी अथॉरिटी था तब किन यूनिवर्सिटीज़ के थ्रू mdcat conduct कराए जाते थे, तो पंजाब में uhs ये टेस्ट कंडक्ट कराता था, केपीके में ईटा, सिंध में एनटीएस, बलोचिस्तान और आज़ाद कश्मीर में भी यूएचएस के थ्रू ये टेस्ट कंडक्ट कराया जाता था। और अगर बात federal medical and dental college की की जाए तो इसका एडमिशन टेस्ट शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी की तरफ से कंडक्ट कराया जाता था। यहाँ पे अगर डिफरेंट टेस्ट पैटर्न्स की बात की जाए तो यूएचएस पंजाब के लिए जो टेस्ट कंडक्ट कराता है उसमें टोटल 200 एमसीक्यूज़ आते हैं, जिसमें बायोलॉजी के 80, केमिस्ट्री के 60, फिजिक्स के 40 और इंग्लिश के 20 एमसीक्यूज़ होते थे। यहाँ पे ये बात नोट कर लें कि 2018 तक यूएचएस का जो टेस्ट होता था उसमें टोटल 1100 मार्क्स होते थे और negative marking भी होती थी। लेकिन जो 2019 में जो आखिरी mdcat कंडक्ट कराया PMDC ने, उसमें टोटल 200 एमसीक्यू बच्चों को पूछे गए और उसमें negative marking भी नहीं थी। ईटा का जो टेस्ट था वो टोटल 100 एमसीक्यूज़ पे मुश्तमिल था, जिसमें बायोलॉजी के 40, केमिस्ट्री के 30, फिजिक्स के 20 और इंग्लिश के 10 एमसीक्यूज़ पूछे जाते थे। और अगर बात एफएमडीसी की की जाए तो 120 एमसीक्यूज़ का वो टेस्ट हुआ करता था, जिसमें बायोलॉजी के 40, केमिस्ट्री के 30, फिजिक्स के 30 और इंग्लिश के 20 एमसीक्यूज़ आपसे पूछे जाते थे। और अगर सिंध की बात की जाए जो एनटीएस के थ्रू टेस्ट होता था उसमें टोटल 100 एमसीक्यूज़ पूछे जाते थे, जिसमें बायोलॉजी के 40, केमिस्ट्री के 20, फिजिक्स के 20 और इंग्लिश के 20 एमसीक्यूज़ जो है वो बच्चों से डिमांड किए जाते थे। अब यहाँ पे अगर पॉसिबल सिचुएशंस की बात की जाए कि इस साल mdcat 2022 किस तरह हो सकता है, तो दो सिचुएशंस हमारे पास हैं। एक तो ये कि PMDC रिवाइव हो गए, वो टेस्ट कंडक्ट कराएगा। दूसरा ये है कि पीएमसी री रिवाइव हो जाएगा। तो दो सिचुएशंस हैं, पीएमसी और PMDC. इसकी जो बैक स्टोरी है, ये क्यों होगा, कैसे होगा, उस पर हम बहस नहीं करेंगे। डेफिनेटली वो हमारे इन्फ्लुएंस में नहीं आती और बीइंग स्टूडेंट मुझे ये सोचना भी नहीं है कि PMDC आएगा या पीएमसी आएगा, क्या होगा, कब होगा, कैसे होगा, एनर्जी ज़ाया नहीं करनी। मुझे ये पता है कि या पीएमसी या PMDC, जब तक कोई फर्दर क्लैरिफिकेशन नहीं होती। अगर पीएमसी आता है दोबारा से तो नेशनल mdcat होगा, उसका सिलेबस मुझे पता है, उसका test format मुझे पता है और मुझे ये भी पता है कि ये online टेस्ट कंडक्ट कराते हैं और इसका apply करने का तरीकाकार भी मुझे पता है। लेकिन इन केस अगर PMDC इस साल का टेस्ट कंडक्ट कराता है तो फिर से दो पॉसिबल सिचुएशन है। एक तो ये कि PMDC अपने पुराने पैटर्न पे जो प्रोविंशियल लेवल पे टेस्ट होता था वो कंडक्ट कराएगा पुराने फॉर्मेट्स के ऊपर, और दूसरा ये हो सकता है कि PMDC इस साल कोई नया फॉर्मेट दे दे या पीएमसी का जो इस साल का फॉर्मेट है उसे ही लेके आगे चले। तो जो भी पॉसिबिलिटी होगी, अभी ये सारी चीज़ें ग्रे में हैं, वाइट और ब्लैक में नहीं है, सारी चीज़ें अनसर्टन हैं। इंशाल्लाह विद इन फ्यू डेज और फ्यू वीक्स ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, या मोस्ट प्रोबेबली आपके बोर्ड एग्जाम्स ख़त्म होने तक ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तब तक वो बच्चे जिन्होंने बोर्ड एग्जाम्स देना है उन्हें मैं ये रिकमेंड करूंगा कि वो अपने सारा फोकस बोर्ड एग्जाम्स पे रखें और वो स्टूडेंट्स जो लेवल्स बैकग्राउंड के हैं या जो रिपीटर्स हैं उनसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि जब तक चीज़ें क्लियर नहीं होती तो बजाय इसके कि आप अपना टाइम ज़ाया करें, इधर उधर की सोचें सोचें, इधर उधर की जो इर्रेलेवेंट चीज़ें हैं, जो वीडियोस हैं, जो पोस्टें हैं, जो आपका माइंड जो पढ़ाई से डाइवर्ट करती हैं, वो ग्रुपों में शेयर करें। आपको ये चाहिए कि फ़िलहाल के मुताबिक जो पैटर्न दिया गया है pmc का, उसके मुताबिक तैयारी करें जब तक कोई चेंज हमारे सामने नहीं आता, क्योंकि जो हकीकत है वो ये है कि mdcat होगा और mdcat आपकी एफएससी की किताबों से होना है। तो जो बच्चे बोर्ड एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं वो तो तैयारी कर रहे हैं अपने mdcat की इनडायरेक्टली, और जो फ्री हैं बोर्ड एग्जाम से उन्हें रिकमेंड करूंगा कि किताबें आपने नहीं छोड़नी, जो भी हो mdcat तो होना है। इन दी एंड अगर बात की जाए तो ये बात जहन में बैठा लें कि जो mdcat 2022 में होने जा रहा है वो सिर्फ आपका टेस्ट नहीं होना, वो उन तमाम स्टूडेंट्स का टेस्ट होना है जो 2022 में मेडिकल एंड डेंटल कॉलेजेस में एडमिशन के ख्वाहिशमंद हैं। और ये बात मैं बताता चलूँ कि mdcat सिर्फ आपके कंसेप्ट्स, आपके नॉलेज और आपकी इन्फॉर्मेशन का टेस्ट नहीं होता, it's also the test of your abilities कि आप डिफ़िकल्ट सर्कमस्टांसेस में किस तरह से रिस्पॉन्ड करते हैं। यहाँ पे दो तरह के स्टूडेंट्स होंगे, एक वो जो सर्कमस्टांसेस को सोचते रहेंगे और अपनी एनर्जी ज़ाया करते रहेंगे, और दूसरे वो जो अपनी प्रिपरेशन को जारी रखेंगे। इस उम्मीद के साथ कि इस वीडियो को देखने से आपके माइंड में जो कन्फ्यूजन थी या जो स्ट्रेस था या जो क्यूरियोसिटी थी वो काफ़ी हद तक कम हो गई होगी। In the end I must say कि अपना बहुत सा ख्याल रखें और अपने इस चैनल का भी ख्याल रखें। Thank you very much.